It's the joy.
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। Welcome back to my channel. तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का व्लॉग। तो ये मैं तैयारी कर रही थी रात के खाने का, बस मैंने वहीं से स्टार्ट किया था व्लॉग। मैंने सोचा थोड़ा सा शूट कर लेती हूँ, बहुत दिन हो गया मैं शूट नहीं करती हूँ, बहुत ही कम वीडियोस बनाती हूँ, ज़्यादा तो वीडियोस मैं बनाती भी नहीं हूँ। बस ऐसे ही मन किया तो मैंने सोचा चलो शूट कर लेती हूँ। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि रात के खाने में क्या बनाऊँ, तो फिर ये बोले कि वेजिटेबल बिरयानी ही बना दो, वेजिटेबल्स हैं घर में, सारे वेजिटेबल्स थे। तो फिर मैंने सोचा चलो ठीक है बना देती हूँ, नहीं तो वैसे भी वेजिटेबल्स रख के ख़राब हो जाते हैं फ्रिज में पड़े पड़े, क्योंकि मैं उतना सब्ज़ी वगैरह नहीं बनाती हूँ, बहुत ही कम बनाती हूँ। नाश्ते में भी मैं सब्ज़ी बहुत ही कम बनाती हूँ, बस ऐसे ही हस्बैंड जो हैं उनको दूध से रोटी खाना बहुत ज़्यादा पसंद है तो वो दूध से खा लेते हैं। और वैसे भी मेरे बच्चों को भी वेजिटेबल्स उतने पसंद नहीं आते, सब्ज़ी वगैरह वो लोग नहीं खाते। अगर मैं बना भी देती हूँ तो वो लोग कहेंगे ऐसा है वैसा है, वो लोग खाते भी नहीं हैं। तो मैं हमेशा घर में न्यूट्रल रखती हूँ, या फिर मिल्क रहता है, या फिर कुछ भी मिल्क मेड रहता है, जैसे बच्चों का मन करता है वैसे खा लेते हैं। तो बस उसके बाद देखिए मेरा वेजिटेबल पुलाव भी रेडी हो गया था, मैंने आगे आपको दिखाया था। उसके बाद बहुत सारे बर्तन भी हो गए थे, मैंने बहुत सारा क्लीन कर लिया था, बस ऐसे ही थोड़ा सा शूट कर लिया, बस थोड़ा बहुत शूट किया है क्योंकि ये सारे बर्तन धो के मैंने शूट किया था, बहुत ही कम दिखा रही हूँ आपको। चलिए आ जाते हैं रेसिपी की तरफ। तो आज मैं आप लोग के साथ देसी स्टाइल एग करी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि मैं अक्सर ऐसे ही बनाती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और अपने घर में सबको बना के खिलाइएगा और आप भी खाइएगा तो बहुत ही मज़े का बना था। मेरे हस्बैंड तो बोले थे बहुत अच्छा बना है। वैसे उनको बहुत ही कम चीज़ें पसंद आती हैं, उनको जल्दी पसंद नहीं आती हैं। अगर उनको पसंद आ जाता है तो मुझे फील होता है नो डाउट बहुत ही अच्छा बना है। उसके बाद मैंने कैमरे को सेट किया, ट्राईपॉड में मैंने मोबाइल को फिट कर दिया था। उसके बाद बातों बातों में देखिए मेरा एग भी बॉयल हो चुका है। अब मैं इसे ठंडे पानी में डायरेक्ट डाल रही हूँ। इससे क्या होगा, एग जो है बहुत ही अच्छे से छिलेंगे, बहुत ही अच्छे से मतलब पील हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आता है। बहुत होता है कि जल्दी बॉयल कर लो और जो एग होता है वो सही से छील नहीं पाते हैं हम, उसके जो छिलके हैं वो सही से निकल नहीं पाते हैं, हमारा अंडा बीच में टूट भी जाता है। तो आप इस तरह से अगर एग बॉयल करेंगे तो आपका अंडा कभी भी नहीं टूटेगा और बहुत ही अच्छे से पील होंगे, छिलके पूरी अच्छे से निकलेंगे।
उसके बाद इसे छीलने के बाद मैंने बीच से इसे कट लगा लिया था। ऐसे बीच बीच से आपको कट लगाना है, नहीं तो फ्राई करने के टाइम पे अंडे जो हैं वो उड़ते रहते हैं, आप छींटे आते रहते हैं फेस पे। बहुत बार होता है कि बहुत जल भी जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा हुआ है जब मैंने कुकिंग करना स्टार्ट किया था। अगर आप बिगनर हैं तो आपको सीखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलिए एग को फ्राई कर लेते हैं। ये मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, मैं मस्टर्ड ऑयल से बना रही हूँ क्योंकि देसी फ्लेवर देना है तो इसलिए मस्टर्ड ऑयल में डाल रही हूँ। इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला और थोड़ा सा नमक भी मैंने पहले से ऐड कर दिया था, जो कि मैं शूट नहीं कर पाई। उसके बाद मैंने सारे अंडे को ऐड कर दिया है। मीडियम फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है। मैंने ऑयल थोड़ा कम यूज़ किया था यहाँ पे, इसलिए मैंने मतलब बहुत ही धीमी आंच पे इसे फ्राई किया है क्योंकि जले ना। यहाँ पे तेल ज़्यादा डालने का मतलब ही नहीं है क्योंकि ज़्यादा तेल डालना भी वेस्ट होगा। मेरा एग फ्राई भी हो चुका है। अब मैं इसे अलग प्लेट में निकाल लूँगी, इसे साइड कर देते हैं। तो चलिए मस्टर्ड ऑयल फिर से मैंने यूज़ किया है। प्रेशर कुकर में मैं बना रही हूँ। आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बट प्रेशर कुकर में ज़्यादा अच्छा होगा। उसके बाद मैंने बहुत ही अच्छे से इसे गर्म किया था तेल को, ताकि उसका जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है वो चला जाए। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ज़ीरा का छौंका लगाया था और लहसुन भी यहाँ पे आठ से दस कली मैंने यूज़ किया था और पाँच से छः साबुत लाल मिर्ची यूज़ किया था मैंने। अब इसे अच्छे से मैं क्रैकल होने के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद मैंने मोटे साइज़ के प्याज कट किए थे, तीन से बड़े बड़े साइज़ में मैंने प्याज कट किए थे। इसे पतले साइज़ में नहीं कट करना है। पतले साइज़ में कट करने का मतलब ये होता है कि हमें अच्छे से इसे फ्राई करना होगा और मोटे साइज़ का मतलब ये होता है कि इसे हमें गलाना पड़ेगा। तो इसे हमें गलाना है, इसलिए हम इसे मोटे साइज़ में कट किए हैं। अब भी इसे थोड़ी देर मैं फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैं इसे ग्रेट करके अदरक यहाँ पे ऐड करूँगी, क्योंकि मैं देसी स्टाइल में बना रही हूँ तो देसी फ्लेवर भी देना है। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने यूज़ नहीं किया है, सब कुछ मैंने ऐसे सारा सारा करके यूज़ किया और अदरक को मैंने ग्रेट करके बस यूज़ किया है, क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा था। गाइस ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। अब अदरक को मैंने ग्रेट करके डाल दिया है इसमें। अब थोड़ी देर इसे और भून लूँगी मैं, बस इसका रॉ स्मेल चला जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे एक टोमेटो कट करके ऐड करूँगी। आप चाहे तो टोमेटो स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने स्किप नहीं किया था, मैंने थोड़ा सा ऐड किया था, बस छोटे साइज़ का एक टोमेटो मैंने यूज़ किया था, क्योंकि हमारे घर में टोमेटो का फ्लेवर सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, इसलिए मैंने यूज़ किया था। उसके बाद मैंने नमक ऐड किया, हाफ स्पून धनिया पाउडर यूज़ किया था और हाफ स्पून मैंने गरम मसाला यूज़ किया था यहाँ पे, और एक कैप्सिकम मैंने यूज़ किया था यहाँ पे। कैप्सिकम बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो यूज़ करिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं ये भी। अगर आप कैप्सिकम यूज़ कर रहे हैं तो उसका सीड जो है बीच का निकाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, आधा कटोरी मैंने पानी ऐड किया है यहाँ पे, ताकि हमारा प्याज जो है अच्छे से कुक हो जाए।
अब मैं प्रेशर कुकर का लिड लगा दूँगी, दो से तीन सीटी आने तक का मैं इसे छोड़ दूँगी, क्योंकि देसी स्टाइल में बनाना है तो सबको देसी जैसा ही होना चाहिए, बिल्कुल भी विदेशी जैसा नहीं होना चाहिए। उसके बाद देखिए मैंने लिड को खोल लिया है, हमारा प्याज जो अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं इसे प्रेस कर दूँगी। जब आप स्पून से ही प्रेस करेंगे तो आपका प्याज जो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कि प्याज किधर है, कुछ भी मसाला पता ही नहीं चलेगा, बस आपका जो चिली है ना बस वो पता चलेगा। उसके बाद मैंने गैस की फ्लेम को ऑन किया और बहुत ही अच्छे से इसे भून लिया था, बहुत ही अच्छे से आपको भून लेना है। उसके बाद मैंने यहीं पे थोड़ा सा धनिया का पत्ता मैंने ऐड कर दिया था, जो उसका डंठल होता है बस मैंने वो यूज़ किया था, थोड़ा सा पत्ता भी यूज़ किया था। लास्ट में मैं पूरा धनिया का पत्ता यूज़ करूँगी, मैंने बचा भी लिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि मेरा मसाला बहुत ही अच्छे से भून गया, बहुत ही अच्छे से भून गया, आप देख सकते हैं तेल जो है वो सेपरेट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे ग्रेवी ऐड करूँगी, मतलब पानी ऐड करूँगी। आपको जितना ग्रेवी होना है आप ले सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ही पानी ऐड किया था, आपको जितना चाहिए आप उतना पानी लीजिएगा, आप अपनी फैमिली के हिसाब से लीजिएगा, क्योंकि ये पतला भी अच्छा लगेगा और गाढ़ा रहेगा तो भी अच्छा लगेगा, मतलब थिक रहेगा तो भी अच्छा लगेगा। हर तरह से ये ग्रेवी जो बेस्ट है खाने में, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो भी खा सकते हैं, नॉनवेज खाते हैं तो भी खा सकते हैं, हर तरह से मतलब दोनों तरह के लोग खा सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई करिएगा और फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। उसके बाद इसमें बॉयल आ गया था, मैंने एग को ऐड कर दिया यहाँ पे। अब मैं थोड़ी देर इसे कवर कर दूँगी ताकि इसका जो तेल है ऊपर से आ जाए। दो तीन मिनट कवर करने के बाद मैंने ऐड किया यहाँ पे धनिया का पत्ता। आप देख सकते हैं कि तेल भी सेपरेट हो चुका है। बस मैंने गार्निशिंग के लिए यहाँ पे धनिया का पत्ता ऐड किया है। एग करी तो मेरा बन के रेडी हो चुका है गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और अपने घर में सबको बना के भी खिलाइएगा। ये बहुत ही लो बजट ग्रेवी है गाइस, ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं बहुत ज़्यादा आपको बोल रही हूँ कि ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा बनता है। तो ग्रेवी का ये रहा फाइनल लुक। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक ले अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय। और फीडबैक भी ज़रूर दिया करिए ताकि कॉन्फिडेंस आए मुझे।